नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चेर परिचे दोस्तों पस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बहुत ही महतों पूर्ण जानकारी को ले करके जिहां आज का हमारा टोपिक है फूल गोवी के फैदे और नुकसान ये है आज का हमारा टोपिक फूल गोवी एक बहुत ही ते से निकला है जिसका मतलब है कि फूल के साथ गोवी फूल गोवी की खेती सबसे पहले एशिया में की गई आज दुनिया भर में फूल गोवी के शिर्ष उत्पादक है भारत चीन इतली फ्रांस और संयुक्तराज अमरीका इत्यादी फूल गोवी सफेद रंग के अलावा हरे बैंगनी और औरेंज रंग में भी उगाई जाती है औरेंज फूल गोवी बहुत ही पोश्टिक है और इसमें सफेद किस्म की तुलना में विटामिन A की बहुत अधिक मात्रा होती है यह विटामिन C, फोलेट, विटामिन K और विटामिन B6 का एक उतक्रिष्ट स्रोथ है विटामिन B1, थाइमीन, विटामिन B2, राइवोफलेविन, विटामिन B3, नियसीन और E, अलफा तोकोफेराल भी कम मात्रा में मौझूद होते हैं इसमें कैलशियम, मैगनीशियम, फासफोरस, पोटेशियम और मैगनीज जैसे महतोपूर्ण खनीज भी पाये जाते हैं य बहुत कम मात्रा में वसा प्रदान करती है, इसमें वसा की परियाप्त मात्रा शामिल है, जो औस अंत्रिप्त वसा और अनिवारी ओमेगा-3 fatty acid से आती है, यह आहार फाइवर भी प्रदान करता है, और इसमें प्राकृतिक शरकरा की एक छोटी मात्रा होती है, इसमें विट रक्त वाहिकाओं को बनाए रखने में मदद करती है, ग्लुकोराफेनीन आईसोथियोसाइनेट में बदल जाता है, जो कि सुझन को कम करने वाली गतिविधियों को सक्रिय करने और रक्त वाहिकाओं में लिपीड के संचय को रोकने में मदद करता है, यह रक्त के औबाधि प्रवाह में सहायता करता है जो कि एथारोस्क्लोरेसिस जैसी स्थितियों के जोखिम को कम करता है और हरदय स्वास्थे को बढ़ावा देता है आईसोथियोसाइनेट इंडोल 3, कारबनोल या आई 3C एक सूजन को कम करने वाले घटक हैं जो आनुवनशी कस्तर पर कारे करता है और प्रारमभिक चरण में सूजन की गति विधियों की उत्तेजना को रोकता है यह पाचन के लिए भी बहुत ही अच्छी होती है यह आहार फाइवर का एक अच्छा अश्रोथ है जो पाचन में सहायक और शरीर से विशाक्त पदार्थों के उन्मूलन को बढ़ावा देता है फुलगोवी में ग्लूकोसिनाल, ग्लूकोराफेनीन और सलफोराफेन की मुझूद आहार, आईसुथियोसाइनेट, पीट के अलसर और पीट के कैंसर जैसे विभिन पेट विकारों के जोखिम को रोकते हैं इसके अलावा फुलगोवी के लाव स्वसन पैपलोटोसिस के लिए भी होता है इसमें इंडोल 3 कारबनोल सामिल है जो पुन्रावरती प्राइकिया, फेफडे और ब्रेंची में मुखर तार को प्रभावित करती है अध्यानों से पता चला है कि कुरूसी फेरोउस सबजियों की खपत जैसे की फुलगोवी श्वसन पैपलोटोसिस की गंभिरता को कम करने में सहायता करती है कैंसर के उपचार के लिए फुलग कहा जाता है अध्यानों से पता चला है कि इन योगिकों में कैमो प्रिष्टिव और एंटी एक्स्ट्रोजन प्रभाव होते हैं जो कैंसर कोशिकाओं के विकास में बाधा डालते हैं अनुसंधान ने इस तथे के लिए समर्थन सबूत उपलब्ध कराएं हैं कि ब्रेशिक पाइता करती है फूल गोभी का सेवन हड्डियों के विकास के लिए फूल गोभी में विटामिन सी होता है जो कोलेजन के उत्पादन में महतोपून भूमिका निभाता है जो सूजन से होने वाले शती से जोड़ों और हड्डियों की सुरक्षा करता है इसके अलावा इसमे मौझूद ग्लाइको राफेनीन और सलफो राफेन की एंटी ऑक्सिडेंट और एंटी इंफ्लेमेंटरी गुणों में LDL के अस्तर और खुल कोलेस्टरोल के साथ अक्सिडेटिव तनाव को कम करने में सहायता करते हैं यह HDL कोलेस्टरोल की उत्तेजना को बढ़ावा देता है और रक्त चाप को कम करता है इसके अतिरिक तो फूल गोभी में फाइबर और ओमेगा-3 फैटी एसिड भी खराब कोलेस्टरोल को कम कर सम्रिध है अन्य स्वास्ट घटकों के साथ इसमें विटामिन सी के मौजूदगी विभिन्य प्रकार के संक्रमनों को रोकने में मदद करती है वजन कम करने में सहायक है फूल गोभी जी हां फूल गोभी में स्वास्थ घटक होते हैं जैसे कि इंडोल्स जिसमें इन्ती सिती वाले प्रभाव होते हैं अध्यानों ने इस तथ्य का समर्थन किया है कि फूल गोवी की खपत शरीर में विभिन सूजन और चायापचय संबंदी विकारों को रोकने में फायदे मंद है यह वसा जलने वाले उश्मा जनन उतेजना में भी मदद करती है और मोटापा को रोकती है फूल गोवी के फायदे हैं गर्भावस्था में बेहदलाफकारी अवश्यक फोलेट के उपस्थिती के कारण आहार में फूल गोवी को शामिल करना गर्भावस्था के दोरान फायदे मंद होता है जो कि शीशु के स्वस्थ तंत्रिका विकास में मदद करता है इ तो कोशिका जिल्ली की रिपेर में प्रभावी है तंत्रिका संकेतों को प्रिशित करने के लिए मस्तिश्क और तंत्रिका तंत्र के कुशल कामकाज के लिए अवश्यक है इसके अलावा फुल गोभी में पोटेशियम और विटामिन B6 के उपस्थिती मस्तिश्क स्वास्ते को बनाए रखने में महतोपून भूमी का निवाते हैं और नियूरो ट्रांस्मीटर सहित कई आवश्यक नर्वस तंत्रिका में उचित संचार को बढ़ावा देने के लिए डोपामाइन और नोरे पेने फ्रीन भी शामिल हैं मधुमे रोगयों के लिए फूलगोभी हैं बहुत ही अच्छी फूलगोभी का नियमित स्वन विटामिन Сी और पोटेशियम के मौझूदगी के कारण मधुमे के खत्रे को कम करने में मदद करता है फुल गोवी में पोटेशियम समगरी ग्लुकोज चया पचय को नियमित करने में मदद करती है यह शरीर में रक्त शरक्रा के बढ़े हुए स्तर के खिलाप कारवाई करने के लिए इंसुलीन हार्मोन को स्त्रावित करने के लिए अगनाशय द्वारा उपयोग की जाती है शरीर में पोटेशियम का निमन स्तर रक्त ग्लुकोज के स्तर को बढ़ा सकता है और मधुमे के लिए एक बड़ा खत्रा पैदा कर सकता है इसके अलावा अध्यान ने समर्थन किया है कि फुल गोवी में मौजूद विटामिन B6 भी गर्वकालीन मधुमे के रोगियों में ग् फुल गोवी के अर्क का अलसेरेटिव कोलाइटिस के लक्षनों पर सूजन को कम करने वाला प्रभाव पड़ता है इसमें मौजूद फेनी लिथीन आईसोथियोसाइनेट सुरक्षात्मक प्रभाव के लिए जिम्मेदा ठाहराया जा सकता है जो व्रिहदांत्र के उत्तको और कोलन एपिथेलियम में हुई शती पर एक बहुत ही अच्छा प्रभाव डालता है कॉलीफ लावर फोर अल्जाइमर फूल गोवी में मौजूद सल्फोराफेन और फूल गोवी में मौजूद सल्फोराफेन और इंडूल्स ने नियूरो डिजेनरेटिव रोगों की प् पूजन और आक्सिडेटिव तनाव के कारण होने वाली नियूरानल चोटों के उपचार में मदद करते हैं फूल गोवी के कुछ एक अन्य फायदों को जानते हैं अनुसंधान से पता चलता है कि सफेद फल और सबजियां जैसे फूल गोवी श्ट्रोक के जोखिम को कम करन मेक्यूलर डिजेनरेशन एमडी के खत्रे को कम करने में भी प्रभावी हो सकता है जो विशेश रूप से वुजूर्गों में अंधेपन तक पहुचा सकता है फूल गोवी में मौजूद सलफोराफिन अक्सिडेटिव तनाव से होने वाले नुकसान से रेटिना के उत्तको आखों की बिमारियों से बचाता है शोध अध्यानों से पता चला है कि फूल गोवी में मौजूद सलफोराफिन अल्ट्रा वाइलेट रेडियेशन की वजह से शती ग्रस्त त्वचा की रक्षा करने में प्रभावी है सुलफोराफिन की सुरक्षात्मक कारेवाई ने शरी समगरी शरीर में इलेक्ट्रोलाइट संतुलन को बनाए रखने में मदद करता है जो तंत्रिका आवेगों और मांस पेश्यों के संकुचन के प्रसारण में तंत्रिका तंत्र के कामकाज के लिए अवश्यक है फूल गोवी के अब नुक्सानों के बारे में जान लेते हैं फ खकारोधी ड्रक ले रहे हों तो विटामीन के में समरिद खाद्य पदार्थों के सेवन से पहले डॉक्टर से बात करें फूल गोवी में कई जटिल कार्बोहाइडरेट होते हैं जो पूरी तरह से पाचन तंतर में तूट नहीं पाते हैं यह कार्बोहाइडरेट आंत्र ब भिन्स्वास्थे संबंदित चिंताओं का कारण बन सकता है प्यूरीन यूरिक एसीड बनाने के लिए तूट जाते हैं और शरील में प्यूरीन यूक्त खाद्य पदार्थों का अत्याधिक सेवन करने से श्रील में यूरिक AIC का निरमार हो सकता है यहां आगे यूरीन एस से संबंधित समस्याओं जैसे कि किड्निय श्टोन और गाउट के लिए रास्ता तयार कर सकता है ऐसे जटलताओं वाले लोगों के लिए यह सलाह दी जाती है कि वे फूल गोवी की मातरा को सिमित रखें कुछ लोगों को फूल गोवी के सेवन से एलर्जी हो सकती है इसलिए वो भी इसका खयाल रखें तो दोस्तों ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए फूल गोवी के फायदों और नुकसान से जुड़ी ही अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहदी मातों पूर्ण जानकारी को ले करके तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों